हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान छोटी बुनाई का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। इस डिज़ाइन को आप जेंट्स, लेडीज और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको चार के मल्टीपल फंदे लेकर एक फंदा एक्स्ट्रा लेना होगा, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। चार के मल्टीपल देखिए, चार फंदे गिन लीजिए, फिर से चार, फिर से चार, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपका एक फंदा होना चाहिए। ये डिज़ाइन उल्टी साइड से शुरू होता है, दो सिलाइयों का डिज़ाइन है और चार सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर किसी भी प्रोजेक्ट लिए फंदे बढ़ाने हों तो आप इसमें सीधी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, उल्टी साइड से डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिए हैं पच्चीस फंदे, चार के मल्टीपल करके और उसमें एक फंदा एक्स्ट्रा। बॉर्डर के बाद जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ, तो ध्यान दीजिएगा। डिज़ाइन की पहली सिलाई है और उल्टी साइड है, तो पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। यहाँ से अब हमारा ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए, तीन फंदे इस तरह से एक साथ सिलाई पर लेंगे और तीन में से तीन फंदे बनाने हैं। तो देखिए, एक फंदा इस तरह से उल्टा बनाएँगे, इसे हल्का सा लूज रखना है। सिलाई पर इस तरह से धागा लपेट देंगे, दो फंदे हो गए। इन्हीं तीन फंदे में फिर से सिलाई डालेंगे और एक फंदा और हम उल्टा बुन देंगे। तो ये देखिए, तीन में से तीन फंदे हो गए और ये तीन अब सिलाई से उतार देंगे। फिर से देखिए, ये एक फंदा और ये जो हमने तीन से तीन बनाई, यही चार फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करना है। तो एक फंदा उल्टा और अब एक, दो और ये तीन फंदे लेंगे और तीन में से एक फंदा उल्टा बनाएँगे। सिलाई के ऊपर धागा लपेट देंगे, इन्हीं तीन फंदे में सिलाई डाल के फिर से एक फंदा ऐसे बना देंगे। तो तीन से वापस तीन हो गई। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदे लेंगे, एक, दो और ये तीन। तीन फंदे में से फिर से तीन फंदे बनाएँगे। देखिए, एक फंदा उल्टा बना देंगे, सिलाई के ऊपर इस तरह से धागा लपेट देंगे, दो हो गए। इन्हीं तीन में सिलाई डाल के फिर से एक फंदा बना देंगे, तो तीन में से तीन फंदे उल्टे हो गए। फिर एक फंदा उल्टा बनाएँगे, फिर से तीन से तीन बनाने हैं। तो ये देखिए, तीन फंदे एक साथ सिलाई पर लेंगे, तीन का एक करेंगे। ये फंदा हल्का सा लूज होना चाहिए, सिलाई के ऊपर धागा लपेट लेंगे और इन्हीं तीन फंदे में सिलाई डालकर फिर से एक फंदा बना देंगे। तो तीन से तीन हो गई।
अब एक फंदा ये उल्टा, फिर से तीन फंदे हैं, एक, दो और ये तीन। इनमें से एक फंदा उल्टा बनाएँगे, सिलाई के ऊपर धागा लपेट लेंगे, इन्हीं तीन फंदे में सिलाई डालकर तीन से तीन फंदे बना देंगे। अब एक उल्टा और तीन फंदे लेंगे, एक, दो और ये तीन। इन तीन में से तीन फंदे बनाने हैं तो एक इस तरह से बना लिया, एक इस तरह से लपेट देंगे, फिर से तीन फंदे में सिलाई डाल के एक फंदा और उल्टा बुन देंगे और लास्ट का फंदा इसका उल्टा आ जाएगा। तो पहली सिलाई डिजाइन की इसकी कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और सीधी साइड पर। दूसरी सिलाई इसकी पूरी सीधी बनेगी। तो ये देखिए पहला फंदा इसका स्टिच है, मैं इसे उल्टा बना कर लेती हूँ, आपको स्लिप करना हो तो कर लीजिए। धागा पीछे करेंगे और पूरी सिलाई को इस तरह से सीधा सीधा बनाकर कंप्लीट कर देंगे। तो मैं धागा पीछे करके सीधा सीधा बुनते हुए दूसरी सिलाई को सीधी साइड से कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दूसरी सिलाई को सीधी साइड से मैंने पूरा सीधा सीधा बना लिया है, स्टिच को दोनों साइड से उल्टा बनाया है। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई पर। तीसरी सिलाई पर देखिए हमें पहले हमने इस वाले तीन फंदे पर ये फ्लावर डिजाइन बनाया। अब की बार ये जो हमने एक फंदा बीच में रखा है यहाँ पर डिजाइन बनाना है, तो एक फंदा हम इस फ्लावर में से ले लेंगे और एक इसमें से ले लेंगे। तो यहाँ पर तीन से हमें तीन बनाने हैं। तो ये इसकी तीसरी सिलाई है और उल्टी साइड है। तो देखिए पहला फंदा इसका ये स्टिच है, उतारिए या बनाइए। अब ये जो तीन फंदे का फ्लावर है इसमें से एक इधर हमने इसमें लेना है, तो ये दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो। अब तीन फंदे से तीन बनाएंगे, एक ये इस फ्लावर में से है, एक बीच में जो हमने रखा था और एक सेकंड वाले फ्लावर में से। हमने तीन फंदे ले लिए हैं, तीन के तीन बनाने हैं। एक उल्टा बनाया, सिलाई के ऊपर धागा लपेट देंगे, फिर से तीन फंदे में सिलाई डालेंगे और तीन का एक कर देंगे। अब देखिए ये जो फ्लावर था तीन फंदे का, इसके बीच वाला फंदा हम ऐसे उल्टा बुन लेंगे। अब इस वाले फ्लावर में से एक इधर आ गया, ये बीच का एक इधर वाले फ्लावर में से, ये तीन फंदे लेंगे और तीन में से तीन बनाएंगे। एक बना दिया, सिलाई पर धागा लपेट देंगे, इन्हीं तीन फंदे में सिलाई डालकर फिर से इसको उल्टा बुन देंगे, तो तीन में से तीन हो गए। फिर से एक फंदा उल्टा बनाएंगे और तीन फंदे एक साथ लेंगे और ये तीन में से एक बनाएंगे, सिलाई पर धागा लपेट देंगे और तीन में से एक फंदा और बना लेंगे। इसकी स्टार्टिंग में ही आपने ध्यान रखना है कि सेकंड बार जब आप इस डिजाइन को बनाएंगी तो स्टिच को छोड़कर एक फ्लावर में से दो फंदे बुन लेने हैं, तीसरा हमें इस वाले फ्लावर के लिए एडजस्ट करना है। तो आपका डिजाइन बिल्कुल अच्छे से सेट होता चला जाएगा। एक उल्टा और ये तीन फंदे इस तरह से लेंगे और तीन का एक कर देंगे, सिलाई पर धागा लपेट देंगे, फिर से तीन फंदे में सिलाई लेंगे और तीन का एक कर देंगे, फिर एक फंदा उल्टा बनाएंगे फिर तीन में से ऐसे सिलाई लेंगे, एक फंदा उल्टा बनाया, सिलाई के ऊपर धागा लपेट देंगे, फिर से सिलाई डालेंगे और एक फंदा और बुन लेंगे। लास्ट में तीन फंदे हैं, इनको हम उल्टा ही बना देंगे। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो चुकी हैं, चौथी सिलाई है और सीधी साइड है। चौथी सिलाई सीधी साइड से इसकी फिर से सीधी बनेगी। तो स्टिच को मैंने उल्टा बना लिया है, धागा पीछे करेंगे और पूरी सिलाई को अब इस तरह से सीधा सीधा बनाकर कंप्लीट कर देंगे। तो मैं इस सिलाई को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से चार सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। यही चार चार सिलाइयाँ इसमें बार बार जो आप रिपीट करेंगी तो आपका इस तरह से ये सुंदर सा डिजाइन बनता चला जाएगा। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग फिर से उल्टी साइड से हो जाएगी। पहला फंदा उल्टा बनाने के बाद इन तीन फंदे पर फ्लावर बनेगा और ये जो फ्लावर है इसके बीच वाला फंदा उल्टा बन जाएगा। तो जब आप बार बार इन्हीं सिलाइयों को रिपीट करेंगी तो आपका ये प्यारा सा डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। और फ्रेंड्स, बेल को आप ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि सभी डिज़ाइन के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.